आजकल मार्केट में strawberry बहुत अच्छी आ रही है तो मैंने सोचा कि चलो strawberry से strawberry crush बनाते हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ strawberry crush. इसे आप जैम की तरह भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले ली है 500 ग्राम स्ट्रॉबेरीज और उसे अच्छे से धो लिया है। स्ट्रॉबेरीज को अच्छे से क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि उसके अंदर कई बार कीड़े भी होते हैं। तो उसे वॉश करने के लिए मैंने ले लिया था एक बाउल, उसके अंदर ले लिया था पानी और उसके अंदर डाला था थोड़ा सा बेकिंग सोडा और थोड़ा सा विनेगर। और फिर सारी स्ट्रॉबेरीज को उस पानी में डाल के 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दिया था और उसके बाद उसको निकाल के फिर से क्लीन वाटर से मैंने साफ़ कर लिया था। तो इस तरह मैंने स्ट्रॉबेरीज को साफ़ कर लिया है। तो आप भी जब भी बनाएँ तो इस तरह साफ़ कर दीजिए। और फिर स्ट्रॉबेरीज को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और उसको डाल दिया है एक पैन के अंदर और उसके अंदर ऐड किया है आधा कप चीनी। और चीनी डालने के बाद उसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमें पकाना है, जब तक कि शुगर मेल्ट ना हो जाए और हमारी strawberry एकदम सॉफ्ट ना हो जाए। तो ये देखिए हमारी सारी strawberry अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और उसका कलर भी बहुत ही चेंज हो गया है, एकदम कलर डार्क हो गया है। और इसे पकने में तकरीबन 10 से 15 मिनट लगे हैं। और अब उसे मैंने ले लिया है एक जार के अंदर। आप यहाँ पे मिक्सचर जार का भी यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप मिक्सचर का यूज़ कर रहे हो तो ये जो मिक्सचर है strawberry वाला, उसे थोड़ा सा ठंडा होने दें और फिर उसे क्रश करें। अगर आप गर्म ही क्रश करोगे तो मिक्सचर का जो ढक्कन है वो उछल सकता है, सारा मिक्सचर बाहर आ सकता है। तो देखिए इस मिक्सचर को मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है और उसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है। तो अब इसे इस तरह के एक एयर टाइट जार में भर लेंगे और उसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। उसके बाद उसे हम फ्रिज में स्टोर करके बहुत दिनों तक रख सकते हैं। तो ये हमारा strawberry crush रेडी हो चुका है। तो strawberry crush से सबसे पहले रेसिपी हम बनाएँगे strawberry मिल्क शेक। मिल्क शेक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है एक गिलास दूध और उसे मैंने उसी जार में डाला है जिसके अंदर मैंने ये मिक्सचर को क्रश किया था और उसे फिर से ब्लेंड कर दिया है। और ये हमारा टेस्टी वाला मिल्क शेक बन के रेडी भी हो गया है। तो बस दो मिनट में आप मिल्क शेक बना सकते हो। और ये देखिए कितना थिक हमारा मिल्क शेक बन के रेडी हुआ है। मिल्क शेक अगर ठंडा हो तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो मैंने इसके अंदर डाले हैं थोड़े से आइस क्यूब। तो इस तरह आप फटाफट से दो मिनट में मिल्क शेक बना सकते हो अगर आपके पास ये क्रश रेडी है। तो चलिए अब तैयारी करते हैं दूसरी रेसिपी की। तो यहाँ पे मैं बनाने वाली हूँ पैनकेक। तो पैनकेक बनाने के लिए मैंने सारा सामान इकट्ठा कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है बटर। बटर मैंने यहाँ पे चार टेबल स्पून लिया है। यहाँ पे मैं घर का बटर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप मार्केट वाला भी यूज़ करना चाहो तो कर सकते हो। तो यहाँ पे बटर हमारा रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, लेकिन मैं फ्रिज में से निकालना भूल गई थी तो थोड़ा सा हार्ड था, तो उसे मुझे मिक्स करने में थोड़ा टाइम लगा। तो बटर को अच्छे से फेंट लेना है एक दो मिनट के लिए। बटर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, फिर इसके अंदर ऐड करेंगे आधा कप चीनी और दो चम्मच दही। दही डालने के बाद इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। दही हम ज़्यादा खट्टा नहीं लेंगे, मीडियम खट्टा लेंगे। और अब ले लेंगे एक छलनी, उसके अंदर डालेंगे एक कप गेहूँ का आटा।
जी हाँ, यहाँ पे मैं मैदे का यूज़ नहीं करूँगी, मैं गेहूँ के आटे से पैनकेक बनाऊँगी। और अब इसके अंदर डाला है मैंने थोड़ा सा नमक, एक चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा चम्मच बेकिंग सोडा और उसे अच्छे से छान लिया है मैंने। और अब उसके अंदर डालेंगे वनीला एसेंस। तो वनीला एसेंस मैंने यहाँ पे पाँच से छः बूंद जितना लिया है, मतलब कि एक छोटी सी चम्मच भर के लिया है और उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। वनीला एसेंस से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। और अब इसके अंदर डालेंगे आधा कप दूध। तो यहाँ पे मैंने मेज़र करके आधा कप दूध लिया है। तो देखते हैं यहाँ पे कितना दूध हमें चाहिए। तो सारा दूध एक साथ ही नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे और मिक्सचर को मिक्स करते जाएँगे। मिक्सचर को हमें एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। तो इस तरह थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करके हम मिक्सचर रेडी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारा दूध यूज़ कर लिया है। आधा कप दूध यहाँ पे मैंने लिया था, लेकिन मुझे थोड़ा सा कम पड़ रहा था, तो पीछे से मैंने पाँच से छः चम्मच जितना दूध लिया है और उसे अच्छे से मिक्स करके एक बैटर रेडी कर दिया है। तो टोटल यहाँ पे आधा कटोरी, मतलब कि आधा कप दूध और ऊपर से पाँच से छः चम्मच जितना दूध यहाँ पे मुझे लगा है ये बैटर रेडी करने में। तो देखिए इतना फ्लोई बैटर हमारा होना चाहिए। तो बैटर हमारा एकदम रेडी है। तो अब ले लेते हैं एक नॉन स्टिक पैन और पैन को पहले गर्म होने देंगे। पैन थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद ही हम पैनकेक बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं शहद डालना भूल गई थी, तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच शहद लिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। शहद डालने से ये जो पैनकेक बनेंगे हमारे, उसका कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो शहद ज़रूर डालें। और अब फिर से बैटर को अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये जो पैन है हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो उसके ऊपर डाला है मैंने थोड़ा सा बटर और उसे ब्रश से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। और अब उसके ऊपर डालेंगे बैटर। तो यहाँ पे हमें थोड़ा थोड़ा बैटर डालना है, थोड़ी सी जगह रखनी है और बैटर इस तरह थोड़ा थोड़ा डालना है। ये जो बैटर है अपने आप फैल जाएगा, हमें इसे फैलाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतना फ्लोई बैटर है तो अपने आप से वो अपना शेप ले लेगा। तो देखिए इस तरह इतनी जगह रख के हमें ये पैनकेक को बनाना है। बहुत ही ज़्यादा बनाएँगे एक बारी में तो एक दूसरे से चिपक सकते हैं। मैंने भी ये गलती की है, आपको आगे वीडियो में दिखेगा। और दो से तीन मिनट इसे हम एकदम लो फ्लेम पे पकाएँगे। दो से तीन मिनट के बाद हम थोड़ा सा उसे ऊँचा करके देखेंगे, हमें लगे कि ये नीचे से अच्छे से इस तरह गोल्डन ब्राउन हो चुका है, तभी हम उसे फ्लिप करेंगे। तो ये देखिए आपको देखते ही लग रहा होगा कि एकदम सॉफ्ट पैनकेक बन के हमारे रेडी हो चुके हैं। तो एक तरफ से पक जाए, फिर उसे फ्लिप करके दूसरी तरफ भी हमें दो से तीन मिनट एकदम लो फ्लेम पे पका लेना है। तो टोटल पाँच से छः मिनट में हमारे पैनकेक बन के रेडी हो जाएँगे। तो एक बारी में मैंने तीन पैनकेक बना लिए हैं और अब फिर से मैंने उसके ऊपर डाल दिया है बैटर, सॉरी बटर, और अब उसे फैला लूँगी और इसके ऊपर डाल दिया है मैंने फिर से बैटर। तो पहली बार में मैंने अच्छे से बना लिया, लेकिन दूसरी बार मैंने थोड़ी सी गड़बड़ कर दी। इसीलिए मैंने आपको बताया था कि थोड़ा थोड़ा बैटर डालें, ज़्यादा मत डालिए, क्योंकि ये देखिए बैटर फैल रहा है और ये जो पैनकेक है मेरे एक दूसरे से चिपक गए हैं और उसे फ्लिप करना भी बहुत ही हार्ड रहता है।
तो हो सके तो थोड़ा थोड़ा बैटर ही डालिए, बहुत जल्दी मत करिए। तो मैं जल्दी जल्दी में ये देखिए मेरा काम सारा बिगड़ गया है और ये गलती आप मत करना। थोड़ा सा बैटर डालिए, थोड़ी सी पेशेंस रखिए और आपके पैनकेक भी अच्छे से बन जाएँगे। तो पैनकेक रेडी हो चुके हैं। तो अब मैंने यहाँ पे ले लिया है strawberry jam, मतलब कि strawberry crush जो हमने बनाया था घर पे। तो एक प्लेट के अंदर उसे नीचे इस तरह थोड़ा सा दो से तीन चम्मच strawberry crush डाल के उसे फैला लेंगे और एक पैनकेक रखेंगे और उसके ऊपर फिर से strawberry crush. इस तरह करके हम लेयर बना देंगे। आपने जितने पैनकेक बनाए हैं, आपको जितना खाना है उतना आप इस तरह रेडी कर सकते हो। तो इस तरह से सारे पैनकेक हम रेडी कर लेंगे। और ये देखिए, देखने में कितना बढ़िया लग रहा है और ये जो हमारा क्रश है उसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है। इसके अंदर हमने कोई भी फूड कलर ऐड नहीं किया है, फिर भी इसका कलर इतना बढ़िया आया है क्योंकि strawberry एकदम फ्रेश थी तो उसका कलर इतना बढ़िया ही आएगा। और ये क्रश हमने अपने हाथों से बनाया है, एकदम क्लीन हाथों से, और इसके अंदर बिल्कुल भी केमिकल वगैरह भी ऐड किए हुए नहीं है। तो एकदम फ्रेश हमारा ये क्रश बन के रेडी है। तो चलिए अब क्रिशा को टेस्ट करवाते हैं कि इसको ये कैसा लगता है। क्रिशा को तो ये डेफिनेटली पसंद आने वाला है क्योंकि उसकी स्मेल ही इतनी बढ़िया आ रही थी कि मेरे मुंह में पानी आने लगा था। तो ये देखिए, क्रिशा को तो ये बहुत ही पसंद आया है और रुद्र को भी बहुत ही अच्छा लगा था। तो आप भी इस तरह strawberry से strawberry crush बना के अलग अलग रेसिपी बना सकते हो और अपने बच्चों को खिला सकते हो। तो इस तरह घर पे बनाएंगे तो बच्चे एकदम फ्रेश चीज़ें खाएंगे और मार्केट का एकदम भूल ही जाएंगे। और अब ये जो मिक्सचर बच गया था उससे मैंने छोटे छोटे पैनकेक्स बना दिए हैं और बीच में एक बड़ा सा पैनकेक बना दिया है। तो ये अच्छे से फ्लिप हो गया है और ये देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आया है क्योंकि इसके अंदर हमने डाला था शहद और शहद डालने से इसका कलर बहुत अच्छा आता है और देखने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो इस तरह मैंने सारे बैटर का यूज़ कर लिया है और सारे पैनकेक्स बना लिए हैं। ये पैनकेक्स गेहूं के आटे से बने हैं और दिखने में तो बढ़िया है ही, लेकिन टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया है। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके मुझे बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ओके, तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।